Welcome again Chaudhary competition classes. तो इंडियन Airforce की जो ज्वाइनिंग है फर्स्ट इनटेक 2021 की, वह ज्वाइनिंग आपकी 6 फरवरी से प्रारंभ हो रही है ग्रुप एक्स एंड वाई के लिए। तो किसी कैंडिडेट को कहीं ना कहीं डायरेक्टली आपका बेलगावी के लिए कॉल अप किया गया है, तो किसी कैंडिडेट को कहीं ना कहीं अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी एएससी पर कॉल अप किया गया है। तो इसको लेकर बहुत सारे कैंडिडेट के मन में डाउट है, क्या हमको इस बार अपने जो अरेंजमेंट है खुद से ही बेलगावी जाना पड़ेगा या फिर हमको एएससी वाले भेजेंगे। तो ये call letter पर जितने भी इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं उनको मैं जितना मैंने समझा उस तरीके से मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। तो सबसे पहले क्या है कि जो कैंडिडेट अपना सिलेक्शन ले चुके हैं तो उन कैंडिडेट के लिए many many congratulations and best of luck. आपकी जो जर्नी है कहीं ना कहीं बहुत ही अच्छी जाने वाली है, आपका जो ट्रेनिंग है बहुत ही कहीं ना कहीं अच्छा जाएगा। तो इसमें आप देखेंगे जो कैंडिडेट है मेन में कैंडिडेट कॉलअप किए गए इस बार जो एक्स में कुल मिलाकर छब्बीस सौ चार कैंडिडेट बुलाए गए हैं। कितनी कुल कुल मिलाकर कितने कैंडिडेट बुलाए गए हैं? छब्बीस सौ चार कुल मिलाकर कैंडिडेट बुलाए गए हैं। आपका जो मेन में इस बार कैंडिडेट रखे गए हैं और इस बार स्टैंड बाई नहीं आई है। तो 25 फरवरी को आपका जो एडिशनल एनरोलमेंट लिस्ट है उसके आने के कितने चांसेस हैं उसको अगली वीडियो में बात करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हम इंस्ट्रक्शन को पढ़ते हैं। तो आप यहाँ से देख सकते हैं ये जो कैंडिडेट हैं ग्रुप एक्स के लिए कॉलअप किए गए हैं और मेन मेन का नाम आया है। तो आप यहाँ से इसको देखेंगे, पैरा जो फर्स्ट दिया गया है इसमें साफ साफ बताया गया आपका जो रिपोर्टिंग है आपको किस डेट को रिपोर्टिंग करना है और किस टाइम को आपको वहाँ रिपोर्टिंग करना है, साफ साफ इसमें दिया गया। आप यहाँ से डेट देख सकते हैं। ये जो कैंडिडेट मेन में main candidate for enrolment in group X in I F on eight zero two zero two one, अर्थात इनको आठ फरवरी को रिपोर्टिंग करना है। तो क्या आज तीन फरवरी हो चुकी है और कहीं ना कहीं इनके पास चार से पाँच दिन अब बचे हैं, पाँचवें दिन इनको वहाँ प्रेजेंट करना पड़ेगा। तो आठ फरवरी को इनकी रिपोर्टिंग है एज ए एयरमैन। तो आप यहाँ से देख सकते हैं आपको इस call letter के साथ ही वहाँ प्रेजेंट करना पड़ेगा। आप यहाँ से इसको देखें, आगे दिया गया है कि आपको अपने इस call letter के साथ आपको वहाँ प्रेजेंट करना है। और मॉर्निंग में सुबह पाँच पाँच बजे आप यहाँ से देखेंगे, साढ़े पाँच बजे, पाँच बजकर तीस मिनट ए एम पर सुबह आपको वहाँ रिपोर्टिंग करना है। और आठ तारीख दूसरा महीना दो हज़ार इक्कीस अर्थात आठ फरवरी को। और इनका आप यहाँ से देखें जो लोकेशन दी गई है five airman selection centre, old Pali road, airforce area near airforce station, sub guard room, Jodhpur, Rajasthan. सब कुछ इसमें बता दिया गया। अर्थात ये कैंडिडेट जो हैं आई थिंक रैली वाले होंगे या फिर वो वाले कैंडिडेट होंगे जिनको कॉलअप किया गया था। इकतीस मई में इनका नाम था, एनरोलमेंट नहीं किए गए थे, या फिर स्टैंड बाई वाले होंगे जिनका अब आया है। तो आई थिंक कहीं ना कहीं ये फाइव ए एस सी पर इससे पहले अपना सेकंड फेज़ देकर आए होंगे, या रैली वाले होंगे तो अपना पूरा प्रोसेस रैली का यहीं पर करके आए होंगे। तो आई थिंक इनको एड्रेस तो पूरा पता ही है। तो इनको फाइव एयरमैन सिलेक्शन सेंटर पर आठ तारीख को सुबह साढ़े पाँच बजे रिपोर्टिंग करना है। तो आप यहाँ से सेकंड पैरा दिया गया आपका वहाँ मेडिकल प्रोसेस किया जाएगा और आपका जो एनरोलमेंट जब आप आगे किए जाओगे तो आपका डिपेंड करेगा आपकी मेडिकल फिटनेस पर और वहाँ वैकेंसी कितनी की गई है और आपका जो मेरिट है किस पोजीशन पर आपका नाम आया था। देखिए कहीं ना कहीं आपका जब call letter आ गया है तो आपका 99 परसेंट काम हो ही चुका है, तो कहीं ना कहीं आपका मेडिकल भी होगा और इससे रिलेटेड मैं वीडियो बना चुका हूँ आपका मेडिकल किस तरीके से लिया जाता है जब आपकी वहाँ ज्वाइनिंग होती है। तो बहुत ही नॉर्मल देखिए मेडिकल होता है, एक्सटर्नल पार्ट केवल वहाँ चेक किए जाते हैं, किसी प्रकार की कोई सर्जरी तो आपने नहीं करा रखी है, इस प्रकार के वहाँ पार्ट चेक किए जाते हैं। जो तीसरा पॉइंट है, इस तीसरे पॉइंट को देखें, जितने भी इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं उनको एक बार देख जाएं। और जो चौथा पॉइंट है, चौथा point first second and third से संबंधित बताया गया है। तो आप यहाँ से देख सकते हैं, यदि आप इसमें असफल पाए जाते हो तो कहीं ना कहीं आपको कैंसिल कर दिया जाएगा इस इनटेक के लिए। यदि आप अपना इस डेट को रिपोर्टिंग नहीं करते हो, यदि आप मेडिकल में अनफिट पाए जाते हो तो कहीं ना कहीं आप, आपको इस इनटेक के लिए कैंसिल कर दिया जाएगा। आप यहाँ सब कुछ ऐसा बताया गया, तो ऐसा किसी कैंडिडेट के साथ ना हो। तो एक आगे पॉइंट देख सकते हैं, जो आगे पॉइंट दिया गया है, तो आपको अपने अरेंजमेंट, अर्थात जब आप वहाँ अपनी जाओगे, जब आप रिपोर्टिंग करोगे तो आपको अपने अरेंजमेंट पर ही वहाँ रिपोर्टिंग करना पड़ेगा। आप यहाँ से देख सकते हो पैरा फर्स्ट में जो आपका दिया गया है, और लेकिन उसका जो पेड बाद में हो जाएगा, आप यहाँ से देख सकते हैं बाई एयरमैन सिलेक्शन सेंटर। बाद में आपको जितना भी अलाउंस होगा आपका एएससी द्वारा आपको दे दिया जाएगा, जो पैरा फर्स्ट में दिया गया है। आप यहाँ से देख सकते हैं स्टे का भी आप यहाँ, जब तक आपका एनरोलमेंट का प्रोसेस कंप्लीट नहीं हो जाता है, जब तक आपका जितना भी स्टे का वहाँ अलाउंस लगने वाला है, जितना भी आपका वहाँ देखिए खर्चा आने वाला है, कहीं ना कहीं आपको ही इसका पे करना पड़ेगा। इसमें ऐसा कुछ बताया गया। जो सेक्स सिक्स्थ पॉइंट है, सिक्स्थ पॉइंट में यह बताया गया if you are enrolled based on merit, यदि आप मेरिट के आधार पर एनरोल किए जाते हो और आपका आगे देखेंगे A T S Belagavi, you you have to depart to A T S Belagavi directly from the airman selection centre under your own arrangement. तो जब आप जिस ए एस सी पर रिपोर्टिंग करोगे तो आपको अपने, देखिए आप यहाँ से देख सकते हैं अंडर योर ओन अरेंजमेंट, यानी आपको अपने खर्चे पर ही वहाँ पर अपना पहुँचना पड़ेगा ए टी एस बेलगावी पर। अर्थात जिन कैंडिडेट की जो रिपोर्टिंग है आठ फरवरी को है, और इनका क्या है कि फाइव एयरमैन सिलेक्शन सेंटर पर ये पहुँच जाएंगे, five S C Jodhpur Rajasthan पर ये पहुँच जाएंगे। तो इनको जोधपुर से और जब बेलगावी जाएंगे तो कहीं ना कहीं इनको अपने अरेंजमेंट पर ही जाना पड़ेगा। इसमें ऐसा कुछ बताया गया है। तो पिछली बार ऐसा, पिछली बार तो खैर डायरेक्टली बुलाए गए थे, अपना क्या था कि कोरोना वायरस की वजह से ए एस सी पर कैंडिडेट कॉल अप नहीं किए गए थे, अपना वहीं डायरेक्टली बुलाए गए थे आपका बेलगावी पर और नलिया पर, इस तरीके से कैंडिडेट बुलाए गए थे। तो इसमें आपको अपने ही अरेंजमेंट पर जाना पड़ेगा। और साथ साथ में आगे दिया गया है आपका जो एक दिन का या कंप्लीट प्रोसेस लग सकता है, अर्थात आपको वहाँ एक दिन रुकना पड़ सकता है अपनी जो ए एस सी है, अर्थात ये फाइव एस सी पर आठ तारीख को रिपोर्टिंग करेंगे तो इनको यहाँ एक दिन का पूरा समय लग जाएगा आपको डॉक्यूमेंट्स और ये सब कुछ चेक होने में। तो आप यहाँ से आगे देखें, अपने ऑन अरेंजमेंट पर आपको next three day three day में आपको वहाँ पहुँचना है। आप यहाँ से इसको देख सकते हैं, three days from date of enrolment, जिस डेट को आपका वहाँ एनरोलमेंट किया गया है उस डेट से आपको नेक्स्ट थ्री डे में आपको वहाँ बेलगावी पर पहुँचना है। तो I think सभी पहुँच जाएंगे तीन दिन में, तीन दिन इनफ होते हैं। तो जो जो भी कोई कैंडिडेट क्या है कि डिफेंस की तैयारी कर रहा है, चाहे आपका Airforce हो, नेवी हो, कोस्ट गार्ड हो, एनडीए हो, एनडीए का एग्ज़ाम आपको पता आने वाला है। वहीं Airforce का जो एग्ज़ाम है अप्रैल महीने में इसका शेड्यूल रखा गया है। तो कहीं ना कहीं इस वाले इंटेक के लिए जो बेस्ट आपका एक्सपर्ट है उनके द्वारा टेस्ट सीरीज़ बनाई गई है। यदि आप इस टेस्ट सीरीज़ को लगाओगे तो कहीं ना कहीं आपको इससे बेनिफिट मिलेगा और आपका जो जितनी तैयारी आपको इसमें इम्प्रूवमेंट की, आपका इतना जितना आप इसमें प्रैक्टिस सेट लगाओगे आपका इंप्रूवमेंट उतना ही बढ़ता जाएगा। तो कहीं ना कहीं आपको ही बेनिफिट मिलने वाला है। और जिन कैंडिडेट ने अपना Airforce का जो एग्ज़ाम क्लियर किया है तो उन्होंने भी इसमें क्या था कि अपना टेस्ट सीरीज़ लगाई थी और उनके जो रिव्यू थे बहुत ही अच्छे आए थे। तो आप क्या है कि आपको मैं डिस्क्रिप्शन में परीक्षा ऐप की लिंक डाल दूँगा, वहाँ से परीक्षा ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। तो आपको मेरे Cupon Code CHAUDHARY50 का प्रयोग करना पड़ेगा। जैसे आप CHAUDHARY50 Cupon Code का प्रयोग करोगे आपको फिफ्टी परसेंट का ऑफ मिल जाएगा। तो यह एनडीए के लिए भी तैयार की गई है। आपका इंडियन कोस्ट गार्ड का जो एग्ज़ाम है आपका नेक्स्ट महीने में इसका प्लान किया गया है, मार्च अंत में होना है या फिर मध्य में इसका एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा। तो आपका जितना भी एग्ज़ाम है सभी ऑनलाइन आपका एग्ज़ाम कराया जा रहा है। तो सेम पैटर्न पर आपका यह टेस्ट सीरीज़ बनाई गई है। तो आप इसमें अपनी रैंक देख पाओगे और अपना देख पाओगे आपकी कितनी रैंक बन रही है और अभी आपको कितने कहीं ना कहीं इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। तो सब कुछ इसमें बहुत ही अच्छी तरीके से प्रोवाइड कराया गया है और वही क्वेश्चन इसमें लिए गए हैं जो आपके पिछले ईयर में आए थे, उन्हीं के बेस पर यह क्वेश्चन टेस्ट सीरीज़ बनाई गई है। तो आपको क्या है, क्या करना है कि मेरे CHAUDHARY50 का प्रयोग करना है। जैसे आप CHAUDHARY50 का प्रयोग करोगे तो आपको फिफ्टी परसेंट का ऑफ मिल जाएगा। जो आपके लिए दो सौ अस्सी की है वो आपको एक सौ दो सौ उनासी वाली आपको एक सौ चालीस रुपये में टेस्ट सीरीज़ पड़ जाएगी। तो आप CHAUDHARY50 का कूपन का प्रयोग करो और आराम से अपना टेस्ट सीरीज़ लगाओ और अपनी जो सफलता है उसको दुगुनी जल्दी से प्राप्त करो। तो जितन, इसका जितना भी खर्चा आएगा आप यहाँ से इसको देख सकते हैं। वह एयरमैन सिलेक्शन सेंटर आप यहाँ से देख सकते हैं। एयरमैन सिलेक्शन सेंटर से जब आप बेलगावी के लिए जाओगे तो जितना भी आपका खर्चा आएगा उसका जितना भी पे होगा सब आपको पे कर दिया जाएगा। इसमें ऐसा कुछ बताया गया है। तो यही इंस्ट्रक्शन दिया गया था। जो कैंडिडेट क्या था कि पूछ रहे थे क्या हमको अपने अरेंजमेंट पर ही जाना पड़ेगा, तो जो सिक्स पैरा दिया गया है उसमें ऐसा ही कुछ बताया गया है कि आपको जब अपनी एएससी से जब आप बेलगावी के लिए जाओगे तो कहीं ना कहीं आपको अपने अरेंजमेंट पर ही जाना पड़ेगा और जिस, जिसका जितना भी आपका खर्चा आएगा सब एएससी द्वारा आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। जब आप ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में वहाँ पहुँच जाओगे तो सब कुछ जितना भी यदि आपको क्वारंटाइन किया जाएगा तो वहीं आपको क्वारंटाइन किया जाएगा बेलगावी पर, यदि नहीं किया जाता है तो कोई दिक्कत है नहीं। तो यही सब कुछ आपको बताना था। जितना भी आगे का प्रोसेस होगा आपका बेलगावी पर ही होगा और एक दिन का आपका वहाँ समय लगने वाला है। आप यहाँ से देख सकते हो आपको एक दिन का समय लग सकता है अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी ए एस सी पर, अर्थात जब फाइव एस सी पर रिपोर्टिंग करेंगे तो आठ तारीख की इनकी रिपोर्टिंग है तो आठ तारीख को इनका पूरा दिन वहाँ लग जाएगा और नेक्स्ट थ्री डे में इनको ए टी एस बेलगावी पर पहुंचना पड़ेगा। तो आई थिंक पहुंच जाएंगे, इतनी बड़ी दिक्कत है नहीं। तो यही सब कुछ आपको बताना था। तो आपको अपने इसमें ऐसा कुछ दिया गया है कि आपको अपने अरेंजमेंट पर ही वहाँ जाना पड़ेगा। तो इस बार यह चेंज कर दिया गया है। पिछली बार क्या होता था, इससे पहले आपको वहाँ ए एस सी पर बुलाया जाता था और ए एस सी के ज़रिए आपको क्या था कि वही Airforce वाले आपके लिए एक ट्रेन रिजर्व करते थे और आपको वहाँ डायरेक्टली भेज देते थे। लेकिन इस बार आपको क्या है कि अपने खुद से ही अरेंजमेंट करना पड़ेगा। तो यही सब कुछ आपको बताना था। तो थैंक्स, जय हिंद।